हरियाणा विधानसभा चुनाव में अब एक महीने से भी कम का समय बचा है। ऐसे में एक तरफ जहां बीजेपी जीत की हैट्रिक लगाने की जुगत में जुटी है, वहीं दूसरी तरफ पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा और सांसद कुमारी सैलजा के आपसी कलेश ही खत्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं, जिसमें अब कुमारी सैलजा ने कांग्रेस हाईकमान की टेंशन बढ़ा दी है। प्रदेश में जहां एक तरफ भूपेंद्र हुड्डा ने अपने बेटे को सीएम बनाने के लिए उनकी चुनावों में सक्रियता दर्ज कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर कुमारी सैलजा ने खुद को पार्टी के कामों से साइड कर लिया है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर क्यों सैलजा ने चुनावों से ठीक पहले ये चुप्पी साधी हुई है, और सवाल ये भी कि सैलजा की इस चुप्पी से कांग्रेस को क्या नुकसान उठाना पड़ सकता है। ये बात किसी से छिपी नहीं है कि सैलजा और उनके समर्थकों को विधानसभा टिकट बंटवारे में तवज्जो ना मिलने के कारण वो पहले से ही पार्टी से नाराज चल रही थी, क्योंकि इन विधानसभा चुनावों में हाईकमान ने हुड्डा समर्थकों को तवज्जो देते हुए नब्बे में से बहत्तर सीटों से ज्यादा पर हुड्डा कैंप के लोगों को टिकट दिया है। इसके अलावा माना जा रहा है कि अभी हाल ही में भूपेंद्र हुड्डा गुट के समर्थकों की ओर से की गई टिप्पणियों से वह आहत है, जिसके चलते उन्होंने अपने आप को हरियाणा चुनावों से दूर कर लिया है। चुनावों से पहले सैलजा का यूं पार्टी से दूरी बना लेने से हुड्डा खेमे में खलबली मच गई है, क्योंकि प्रदेश में जाटों के बाद दलित वोटरों की संख्या सबसे ज्यादा है और पार्टी के पास कुमारी सैलजा के अलावा कोई दूसरा बड़ा दलित चेहरा भी नहीं है। इतना ही नहीं, हरियाणा में कुल इक्कीस विधानसभा सीटें हैं जहां कुमारी सैलजा का प्रभाव है। ऐसे में अगर सैलजा बगावती सुर अपनाती हैं तो ये सीधे सीधे हुड्डा को गहरी चोट तो देकर जाएगा ही, साथ ही उनके सीएम बनने के सपने को भी चकनाचूर कर सकता है। बता दें कि कुमारी सैलजा ने बारह सितंबर को नामांकन के आखिरी दिन के बाद से ही चुनावी कैंपेन से दूरी बना ली है। अगर वक्त रहते सैलजा की नाराजगी को हाईकमान ने दूर नहीं किया तो यकीनन कांग्रेस को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। बहरहाल ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा कि सैलजा किरण चौधरी की तरह पार्टी को टाटा बाय बाय करती हैं या कांग्रेस हाईकमान उनके और भूपेंद्र हुड्डा की सुलह के लिए कोई बीच का रास्ता अपनाते हैं।